नमस्कार, स्वागत है आपका satya hindi dot com पर। मैं हूं नीलू व्यास और हर शाम चार बजे की bebaak बहस में आपका स्वागत है। आज मैं छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में हूं और अभी कुछ दिन यहां पर रहूंगी चुनावी सरगर्मियों को कवर करने के लिए। और आज एक स्टूडियो में मैं बैठी हूं, उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये एक बहुत पुराना अखबार है डेली छत्तीसगढ़, ये उनका स्टूडियो है जहां पर मैं बैठी हुई हूं और हमारे साथ दो यहां के बहुत वरिष्ठ और बहुत नामचीन दो पत्रकार हमारे साथ मौजूद हैं, जिनसे आज की चर्चा को आगे बढ़ाऊंगी कि छत्तीसगढ़ का चुनाव 2023 का कितना अलग है, यहाँ पर क्या इश्यूज हैं, क्या चीज़ कांग्रेस के लिए महत्वपूर्ण है, क्या कांग्रेस के लिए चुनौतियां हैं और वही चीज़ bjp के लिए क्या चुनौतियां हैं और bjp अपने आप को किस तरीके से आगे रख रही है। और उससे भी ज़्यादा जो बड़े इश्यूज हैं कि किसान, महिलाएं, यूथ्स, ये वो वोट बैंक हैं जिनको दोनों पार्टीज जिनका, जिनको लुभाने की कोशिश कर रही हैं, तो उसमें किस पार्टी को कितनी सफलता मिल सकती है, इन सारी चीज़ों पर आज हम डिटेल में बात करेंगे ताकि आपको छत्तीसगढ़ के चुनाव की ये कंप्लीट तस्वीर डेली छत्तीसगढ़ के ऑफिस से मिल सकती है। अब आइए अपने दोनों मेहमानों का मैं परिचय करवाती हूँ। हमारे साथ डेली छत्तीसगढ़ के एडिटर सुनील कुमार हैं। सुनील जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है और बहुत बहुत thank you कि आज सत्य हिंदी का कार्यक्रम मैं आपके स्टूडियो से कर रही हूँ। Thank you so much.
My pleasure.
और हमारे साथ एजाज कैसर हैं जो कि न्यू इंडियन एक्सप्रेस के असिस्टेंट एडिटर हैं, यहाँ के बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। आज की चर्चा मैं सुनील जी से शुरू करूंगी कि सुनील जी, 2023 का चुनाव छत्तीसगढ़ के लिहाज से कितना अलग है और कितना डिफरेंट है?
अलग अगर हम कहें तो 2018 से इसको अलग देख रहे हैं। पिछला जो चुनाव था यहाँ का 2018 का चुनाव मोदी नाम की एक लहर जो कि आसमान छू रही थी, उस लहर के साये में हो रहा था ये चुनाव यहाँ का। पूरा देश सरोबार था उसमें, सराबोर था पूरा देश उसमें, और मोदी ब्रांड बहुत बड़ा था उस वक्त। छत्तीसगढ़ में कोई ब्रांड नहीं था। रमन सिंह 15 साल के मुख्यमंत्री थे, चाउर वाले बाबा थे, बहुत से वेलफेयर काम उन्होंने किए हुए थे, इमेज उनकी निजी इमेज बहुत अच्छी थी। लेकिन जैसा कि 15 साल की सरकार में एंटी इनकम्बेंसी डेवलप हो जाती है राज्य में, तो उसके शिकार हुए रमन सिंह। उस समय Bhupesh Baghel Congress पार्टी के 3-4 बड़े नेताओं में से एक थे। खासकर टी एस सिंहदेव के साथ उनकी जय वीरू टाइप की जोड़ी थी। दोनों 50-50 के भागीदार दिखते थे लीडरशिप में, पार्टी की लीडरशिप में, कैंपेन में। ऐसा वो चुनाव था। इस चुनाव को अगर हम देखें तो मुझको लगता है मोदी नाम की जो लहर है वो थोड़ा सा नीचे आ रही है अलग-अलग वजहों से।
मोदी की शोहरत मुझको अभी कुछ कम दिख रही है छत्तीसगढ़ जैसे राज्य में। भूपेश बघेल जो 2018 में प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष थे, वो आज यहाँ के पाँच साल के ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने हर दिन ओवर टाइम किया है। यानी उन्होंने जितने दिन सरकार चलाई है उतने दिन चुनाव अभियान चलाया है, ऐसा कहना गलत नहीं होगा। इतना सीरियसली उन्होंने पॉलिटिक्स को लिया है सरकार चलाने के साथ साथ। दूसरी बात यह है कि भूपेश बघेल इतना बड़ा ब्रांड हो गए हैं दो वजहों से। पहली वजह तो यह है किसानों के लिए उन्होंने जो किया, किसान कर्ज माफी का वायदा गंगा जल हाथ में लेके इन्होंने किया था कांग्रेस पार्टी ने। कैबिनेट ने पहले ही दिन किसान कर्ज माफी कर दी, शायद दस हजार करोड़ का बोझ आया होगा, वो कर्ज माफी कर दी उन्होंने। उसमें करीब करीब किसान परिवार, ग्रामीण अर्थव्यवस्था से जुड़े हुए लोग, खेतीहर मजदूर, करीब एक करोड़ वोटर उससे प्रभावित हुए जो कि छत्तीसगढ़ के वोटरों के आधे हैं। 50% वोटर कॉन्स्टिट्यूएंसी को भूपेश बघेल ने कैटर किया। किसान कर्ज माफी एक, दूसरा धान का दाम, धान का दाम छत्तीसगढ़ में पूरे हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा है। और मैं भूपेश बघेल का स्पोक्स पर्सन नहीं हूँ, मैं केवल फैक्ट्स नरेट कर रहा हूँ। अगर फैक्ट्स स्ट्रांग है उनके फेवर में तो उसको जो समझे। उन्होंने नरेंद्र मोदी सरकार ने प्रोटेस्ट किया कि आप इतना ज़्यादा समर्थन मूल्य से ज़्यादा पैसा देंगे तो हम एफसीआई में आपका चावल नहीं लेंगे। तो भूपेश ने उसे एक जी
लेकिन एमएस, मैं माफ करिएगा, मैं आपको दो मिनट के लिए रोक रही हूँ कि एमएसपी के अलावा बघेल सरकार बोनस भी दे रही है किसानों को।
इन्होंने जो दाम देने की घोषणा की थी एक्स्ट्रा, वो मोदी सरकार ने रोक दिया, तो इन्होंने उसको बोनस की शक्ल में देना शुरू किया।
ओके ओके।
ये वही है,
और ये सारे छोटे मझले किसान सबके पास ये फायदा पहुंच रहा है।
ये रमन सिंह के जो खेत हैं उनको भी फायदा पहुंच रहा है, ये जो अरुण साव भाजपा के अध्यक्ष हैं उनको भी फायदा पहुंच रहा है।
ओके ओके।
जिसका खेत मेरा खेत होता तो मुझको भी फायदा पहुंचता, है नहीं दुर्भाग्य से। खैर, तो इन इन चीजों ने मिला के along with so many other things, इन पांच सालों में भूपेश बघेल ने छत्तीसगढ़ियावाद को जिस तरह से बढ़ाया, जिस तरह से सरकार की और बेनेवलेंट स्कीम चलाई, जिस तरह से उन्होंने हमलावर तेवर अख्तियार किए, आज पूरे हिंदुस्तान में ममता बनर्जी के अलावा एक भी चीफ मिनिस्टर कोई ऐसा नहीं है किसी भी पार्टी का जो मोदी और शाह के ऊपर इस कदर हमलावर हो, इतने हमलावर तेवर हैं। इन चीजों ने मिला के पांच साल में भूपेश बघेल को इतना बड़ा ब्रांड बना दिया है छत्तीसगढ़ के कॉन्टेक्स्ट में कि यहां पर वो पंजा छाप से ज्यादा बड़े हैं,
बिल्कुल जैसे कमल से ज्यादा बड़े Modi हैं।
Modi हैं। यानी मोदी तो पूरे देश में अपनी कामयाबी और अपना सिक्का चलाने के साथ साथ छत्तीसगढ़ में है, लेकिन भूपेश बघेल एक राज्य के नेता होने के बावजूद उन्होंने इस राज्य में ब्रांड अपना इतना बड़ा बना लिया कि इनको असम हो, यूपी हो, हिमाचल हो, हर जगह के चुनाव में इनको जोड़ा गया। नतीजे अलग अलग निकले लेकिन जोड़ा गया इनको।
तो छत्तीसगढ़ में पिछले चुनाव और इस चुनाव में फर्क ये है कि पिछला चुनाव bhupesh baghel पंजा छाप पे लड़ रहे थे, ये चुनाव पंजा छाप भूपेश छाप पे लड़ रहा है।
हम्म। हम्म।
ये एक बेसिक फर्क है पिछले चुनाव में और इस चुनाव में।
बिल्कुल। बिल्कुल, बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट आपने बताया है। एजाज, मैं अब लेकिन आपसे समझना चाहती हूँ कि बार बार जो ये बातें हर आर्टिकल में जो मैं पढ़ रही हूँ और जितने भी लेख छप रहे हैं छत्तीसगढ़ के चुनाव के ऊपर, उसमें यही कहा जा रहा है कि कांग्रेस के पास एक एडवांटेज है इस बार। और जाहिर सी बात है, जो अभी सुनील जी ने कहा कि bhupesh baghel का एक ब्रांड है जो कि पंजे से ज़्यादा बड़ा ब्रांड है, और जाहिर सी बात है कि उन्होंने लोगों को का, काम किया है, अलग अलग तबकों पर पहुंचे हैं, चाहे वो किसान हो, चाहे महिलाएं हो, चाहे यूथ्स हो। लेकिन bjp की कौन-कौन सी चीज़ें आपको लगता है कि bhupesh baghel ने काटी है? मिसाल के तौर पर यह है कि जैसे bjp का जो नेशनलिस्टिक एजेंडा है उसको कांग्रेस ने कैसे काटा है, हिंदुत्व का जो एजेंडा है bjp का उसको कांग्रेस ने कैसे काटा है, क्योंकि bjp बिल्कुल न्यूट्रलाइज लग रही है इस समय। तो वो मैं चाहती हूँ आपसे समझना कि किस आधार पर यह कहा जाए कि ये चीज़ ठीक है।
जी, एक तो दो तीन चीज़ें ऐसी है जैसे bhupesh baghel ने इस स्तर पर, जैसे हमें सुनील जी ने बताया, इस लेवल पर कैसे पहुँचे। एक तो उनका एग्रेसिव मोड ऑफ कंडक्ट होता है। मतलब मैंने एक बार सवाल भी किया था, आज मैं ये राज बता रहा हूँ कि मैंने कहा था सर आप सीएम साहब आपके आ, आज के राजनीति में एग्रेशन का ही बोलबाला है।
हम्म।
तो इस बात को उन्होंने माना, बोला हाँ ये बात है, ये हाल के दिनों में है और कोई चारा नहीं बचता है।
हम्म।
ये बात रही एक। दूसरा, जब वो सीएम बने थे तो कांग्रेस बिल्कुल लिमिटेड स्टेट में थी। उस पर उन ये कह सकते हैं कि उनको मौका मिला अपने आप को साबित करने के लिए कि एक इफेक्टिव लीडरशिप। जनता ने उनके जो उनकी जो पेशेंस है, जो उनका सब्र है या जो उन, उनका वो देखा संयम है, उसका भी जनता ने उस उस पैमाने को भी नापा कि पंद्रह साल से वो लीडर ऑफ पोजीशन में रहे जो भी है। अब हम आते हैं कि उन्होंने कैसे अपने आप को स्थापित किया bjp के जो नेशनलिज्म चैलेंजेस हो या जो आप पोलराइजेशन और फैक्टर बोले, उस चैलेंजेस को कैसे उन्होंने काउंटर किया।
हम्म।
राइट फ्रॉम द बिगिनिंग, शुरुआत में ही उन्होंने अपना चीज़ों का जो ब्लूप्रिंट है वो खाका तैयार कर लिया, ऐसा प्रतीत होता है जो पाँच साल अगर हम उसका अध्ययन करें। उन्होंने जो छत्तीसगढ़ प्राइड की बात होती है, जो वो जानते थे छत्तीसगढ़ की जो पॉलिटिकल डेमोग्राफी है उसमें एक जनता से जुड़ाव होना बहुत ज़रूरी है,
हम्म। और वो मास कनेक्ट उन्होंने हमेशा बना के रखा।
बना के रखा। इसीलिए एक लाइन, टैग लाइन, जैसे आप राष्ट्रीय स्तर में देखते हैं कि मोदी है तो मुमकिन है, तो यहाँ भूपेश है तो भरोसा है।
हम्म।
उसमें उन्होंने एक और वैल्यू एडिशन कर दिया कि मैं तो आपका रिश्तेदार भी हूँ, तो अब काका जिंदा है।
हम्म।
काका इज़ ए मैंने रिस्पेक्टेबल रिलेशंस ये। तो उससे वो ये एक पैगाम देना चाहते थे कि हमारी असल परिस्थिति में जनता यहाँ खुशहाल रह सकती है हमारे राज्य में।
अब हम बात करें कि वो क्षेत्रवाद को उन्होंने, उनका कहने का मतलब ये है कि भगवान राम पे से हमारा किसी कोई कंपटीशन नहीं है।
हम्म।
जब उनसे कहा जाता है कि आपने जो है राम वन गमन पथ, ये इस राज्य का एक फ्लैगशिप बड़ा एम्बिशियस प्रोग्राम जो भूपेश सरकार ने लॉन्च किया, एग्जीक्यूट किया और ज़मीन पे करके दिखाया,
हम्म। और मुझे लगता है कि बग लेकिन Baghel सर, ये क्या सही बात है कि Baghel सरकार ने रामचंद्र जी की मूर्तियां भी बहुत सारी बनवाई हैं?
बनवाई है। यही नहीं, उन्होंने माता कौशल्या का एक बहुत ही भव्य मंदिर का उन्होंने जीर्णोद्धार किया और यहाँ से 30 किलोमीटर दूर है एकमात्र मंदिर जो लॉर्ड राम की माता जी के नाम पर है, वो छत्तीसगढ़ में, उसका जीर्णोद्धार किया।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो हम ये कह सकते हैं कि उन्होंने अपने जो पॉलिटिकल जो उनके जो आर्क राइवल हैं bjp, उन्होंने रिलीजियस पॉलिटिक्स पर भी उनको ऊपर आने नहीं दिया।
हम्म, हम्म। हम्म।
He was always having a one upmanship.
हम्म, हम्म।
ये जहाँ
नहीं तो क्या ये स- कहना सही होगा कि bjp का जो हिंदुत्व कार्ड है वो यहाँ पर अ, छत्तीसगढ़ में नहीं चल रहा है? जिस तरीके की जो हिंदुत्व की राजनीति bjp करती है वो यहाँ पे क्लिक नहीं कर रही है छत्तीसगढ़ में।
इस मैं मेरे को यहाँ पर काफ़ी अरसा हो गया है, मैंने ये देखा कि यहाँ पर उस तरह का फ़िज़ा नहीं है कि यहाँ पर हिंदुत्व कार्ड का एक माहौल बने। अभी क्योंकि पिछले चार पाँच सालों में इस तरह से कुछ बनता हुआ दिख रहा है कि पोलराइजेशन का एक कोशिश की जा रही है बांटने के धार्मिक आधार पे और इस, लेकिन छत्तीसगढ़ के ओवरऑल फ़िज़ा में ये चीज़ नहीं है।
हम्म, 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 हम्म,
तो ये कितना सफल होगा ये तो चुनाव के बाद पर चलेगा ये।
हम्म,
और हम जैसे बात करें कि इन्होंने उन, उनके जो आइडियोलॉजिकल जो स्पीक है bjp का उस पर नेशनलिज्म पर, उसको भी इन्होंने कार्ड खोज लिया अपने क्षेत्रवाद जो अपने रीजनलिज्म को लेकर के।
हम्म।
रीजनलिज्म उस उस हद तक चले गए कि शायद ही कोई दे, इस देश में सीएम हाउस होगा जो उनका ऑफिशियल रेसिडेंस है, जहाँ की जितने लोकल आपके जो त्यौहार फेस्टिवल होते हैं, हरेली, पोला, तीजा, गोवर्धन पूजा, वो हर साल वहाँ मनाया नहीं जाता है।
छत्तीसगढ़िया प्राइड, हम्म, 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 हम्म।
उन दिनों में अगर मैं सही हूँ तो शायद उन दिनों में छुट्टियाँ भी डिक्लेयर कर दी गई है राज्य में एज ऐच्छिक अवकाश के तौर पे, आप चाहें तो ये उनके टाइम में नहीं था।
और ये रमन सिंह के समय में नहीं था। राइट।
तो इस, इस तरह से उन्होंने पैरेलल दोनों चीज़ चलाई ताकि हम उसको उसमें हम एक फ्रंट रनर के पोजीशन को कायम रख सकें।
हम्म। लेकिन सुनील जी, अ, जो छत्तीसगढ़िया प्राइड की बात अभी एजाज कह रहे थे, क्या ये रमन सिंह के ज़माने में इस तरीके की छत्तीसगढ़िया प्राइड को इवोक करने की कोशिश की थी bjp ने, या ये पहली बार है कि Baghel जी, अ, इस चीज़ को उन्होंने, अ, रेकअप किया है लोगों के बीच में?
देखिए, रमन सिंह जब तक मुख्यमंत्री रहे उस वक्त तक देश में जो नेशनलिज्म था वो मोदी का ही था, उन्हीं की पार्टी का था।
हम्म। हाँ।
जो हिंदुत्व था वो bjp का ही था।
तो रमन सिंह को अलग से यहाँ किसी तीसरे औजार की जरूरत नहीं थी। राष्ट्रवाद और हिंदूवाद, ये दो चीजें जो हैं रमन सिंह के दाएं बाएं हाथ में वैसे ही थी,
विरासत के रूप में उनको मिल मिली थी।
विरासत यानी औजार के रूप में, विरासत भी नहीं, आज औजार, ये पाना पेंचिस है, ये हथौड़ी है, तो वो उनका उनकी उनकी वर्कशॉप चल रही थी रमन सिंह की।
हाँ, हाँ, एग्जैक्टली, हाँ, हाँ,
Bhupesh Baghel को ज़रूरत इसलिए पड़ी कि मोदी के एग्रेसिव नेशनलिज्म का कोई काट नहीं था, कोई मुकाबला नहीं था। तो Bhupesh Baghel played his card so beautifully. उन्होंने एक क्षेत्रीय संस्कृतिवाद उन्होंने निकाला। ये हिंदुत्व से दो कदम आगे का था। ये
जिसे अंग्रेजी में सब नेशनलिज्म एक तरीके से कहते हैं या सब रीजनलिज्म।
सब नेशनलिज्म आप कह सकती हैं या रीजनल कल्चरिज्म उसको कहें हम, हाँ, हाँ।
हाँ,
जो खिलाफ किसी के नहीं था। देखिए bjp का हिंदुत्व जो है वो गैर हिंदुओं के खिलाफ टारगेटेड है वो।
हम्म,
Bhupesh Baghel का जो क्षेत्रीय संस्कृतिवाद जो है ये किसी के खिलाफ नहीं है, इसका कोई टारगेट नहीं है। आप वो त्योहार नहीं मनाते हो तो भी आपके में कोई बुराई नहीं है। आपको गेड़ी पे चलना जरूरी नहीं है, मुझको भौरा चलाना नहीं आता तो बुरी बात नहीं है, मैं छत्तीसगढ़ी नहीं बोलता तो उसके खिलाफ कोई नफरत नहीं है। छत्तीसगढ़ में जो जो रीजनल कल्चरिज्म जो डेवलप किया Bhupesh Baghel ने, छत्तीसगढ़ियावाद जो यहाँ पे विकसित किया, वो आक्रामक नहीं है कि यहाँ से गैर छत्तीसगढ़ी को भगाओ, कि कोई बिहार से आया है तो उसको भगा दो यहाँ से।
हम्म,
जो हमको महाराष्ट्र में, मुंबई में शिवसेना के रीजनल कल्चरिज्म में दिखता था, वो नहीं किया भूपेश ने। लेकिन भूपेश इससे सौ कदम आगे निकल गए। उन्होंने छत्तीसगढ़ में कम से कम bjp के हाथ से हिंदुत्व को ऐसे छीन लिया है जैसे कोई किसी ब्राह्मण से उसका जनेऊ छीन ले, किसी ग्वाले से उसकी गाय की रस्सी छीन ले, किसी पुजारी से उसका शंख छीन ले, ऐसा Bhupesh Baghel ने छीन लिया। आज हालत यह है,
बहुत अच्छे से आपने इस चीज को एक्सप्लेन किया।
कि bjp गाय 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 करती थी, Bhupesh Baghel ने उस गाय का गोबर और उसका गोमूत्र, इसकी भी सरकारी खरीदी चालू करवा दी, उसका इस्तेमाल चालू करवा दिया और उस खाद पानी का उसकी बिक्री सरकार में ही चालू करवा दी।
हम्म, हम्म,
आज सरकार उनको पैसा दे रही है, इसको खरीदो, खाद बनाओ, हम ही को बेचो। तो इस काम में जो विलेज इकोनॉमी है, खासकर ये महिलाओं की, ये पूरी की पूरी इकोनॉमी जो है, काउ रिलेटेड इकोनॉमी जितनी भी है छत्तीसगढ़ में, ये सारी महिलाओं के हाथ में, इसका पैसा महिलाओं के हाथ में जा रहा है। वीमेन एम्पावरमेंट का एक बड़ा काम उन्होंने किया Bhupesh Baghel ने। I wish I don't sound like his spokesman, लेकिन अब <laughs> मैं कह रहा हूं आपका,
नहीं तो आपके जो आपने जो इस चीज़ को एक्सप्लेन किया है उससे मैं ये चीज़ समझ रही हूँ कि जो मुख्य जो वोट बैंक है Congress का और Baghel सरकार का, वो किसान और महिलाएं हैं, जिस तरीके से रूरल इकोनॉमी को अपलिफ्ट करने की कोशिश की गई है।
हाँ, हम्म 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 और और इसी इकोनॉमी के साथ साथ काउ इकोनॉमी जो है, cow is also religious sentiment.
हम्म,
उन्होंने इस भावना का जो धार्मिक दोहन होता है वो उन्होंने इतना अधिक किया है और किसी खिलाफ नहीं किया है कि मुसलमान तुम गाय नहीं पालते तो तुम बुरे हो, ऐसा नहीं किया उन्होंने।
हम्म, हम्म।
उन्होंने गाय को लेकर इतना हाइप क्रिएट किया कि अब bjp के बड़े बड़े लीडर मुझसे मिलते हैं तो कहते हैं हमारा पूरा जेब खाली कर दिया भूपेश ने, न हिंदुत्व हमारे पास है न गाय हमारे पास है, और तो और आंगन लीपने को गोबर भी bhupesh baghel ने नहीं छोड़ा। ये उनकी स्थिति है। लेकिन लेकिन अब मुझको एक जो बात कहूंगा उससे लगेगा कि हाँ मैं भूपेश का प्रवक्ता नहीं हूं, वो ये है कि हिंदुत्व के कार्ड को आगे बढ़ाने के लिए bhupesh baghel, और मैं एजाज के अखबार में बोल चुका हूं इस बात को, bhupesh baghel ने हिंदुत्व को इतना आक्रामक कर दिया कि जब इस राज्य में मुस्लिमों और ईसाइयों पे ज्यादती हो रही है तो Congress पार्टी और भूपेश की गवर्नमेंट उसको ओवरलुक कर रहे हैं।
ओके,
आप ये समझ लीजिए बात को, ये ज्यादती कर नहीं रहे हैं, हाँ ये ज्यादती कर नहीं रहे हैं, लेकिन अगर ज्यादती हो रही है तो उनके घर कोई रोने भी नहीं जा रहा है।
यानी कि जब अगर उन पे एट्रोसिटीज हो रही हैं तो वो चुप है। हम्म।
उनकी हमदर्दी के लिए, मिजाज पुरसी के लिए भी एक भी Congress नेता, एक भी मंत्री, एक भी विधायक नहीं जा रहे हैं। चाहे ईसाइयों की लाश निकाल के गांव से फेंक दी जाए कि तुम अब ईसाई बन गए हो आदिवासी, अब तुमको इस गांव में दफन होने का हक नहीं है, तो भी कोई कांग्रेसी नहीं जाता उनके आंसू पोंछने के लिए।
नहीं तो क्या इसका खामियाजा Congress को भुगतना पड़ेगा अगर मुस्लिम्स के जो परिवार है या ईसाइयों के परिवार में?
अब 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 ये अब ये ट्रिकी बात है, लेकिन मैं आपको बतलाता हूं खुलकर, बहुत लोगों को ये बात पसंद नहीं आएगी।
हम्म।
क्योंकि यहाँ की आबादी जो है इसमें सारे माइनॉरिटी के लोग मिलाकर चार फीसदी से कम है।
हम्म, तो बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता।
Let this let let this four percent go to hell.
हम्म।
दूसरी चीज
नहीं तो ये तो फिर bjp का ही एटीट्यूड हो गया कि 20% की जो जनता है उसके लिए कुछ नहीं करना है, छोड़ दो उनको उनके हाल पर।
ना, दो चीजें दो चीजें हैं। bjp और Congress के माइनॉरिटी एटीट्यूड में छत्तीसगढ़ में एक बुनियादी फर्क है, वो समझने की जरूरत है।
हम्म।
यहाँ bjp मान के चलती है कि ईसाई और मुस्लिम के लिए हम मुंडी भी कटा देंगे, सिर कटा देंगे, तो भी ये हमको वोट नहीं देंगे।
हम्म। हम्म।
Congress यहां पर ये मान के चल रही है कि bjp इनकी मुंडी भी काट देगी तो भी ये आएंगे हमारे ही पास, हमारे अलावा इनका कोई नहीं है। ये माइनॉरिटी को लेके इन दो पार्टियों की पॉलिसी और एटीट्यूड में ये एक बुनियादी फर्क है और मुझको लगता है Congress अपनी बुनियादी मूल्यों को खो रही है, यहाँ पर खो रही है।
हम्म, हम्म।
अगर वो माइनॉरिटी को वायलेंस के अगेंस्ट प्रोटेक्ट नहीं कर रही है, मैं इसको छोटी बात नहीं मानता हूँ। मैं Congress की जो ग्लोरियस ट्रेडिशंस रही हैं उसके हिसाब से मैं इसको एक बड़ी कमी, बड़ी खामी मान रहा हूं मैं।
कि Congress माइनॉरिटी को प्रोटेक्ट करना अपनी ज़िम्मेदारी छत्तीसगढ़ में नहीं मान रही।
नहीं कर रही है।
वो शायद ना माने इस बात को, इतनी कड़वी बात को, लेकिन मुझको जो लग रहा है मैं कह रहा हूँ।
नहीं, ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है और ये मैंने कहीं पढ़ा भी नहीं है और आपका असेसमेंट है तो I am sure ये एक सही असेसमेंट होगा। लेकिन आपका क्या मानना है एजाज, अगर ये बात है कि Congress की अगर ईसाइयों पे या मुसलमान समुदाय के जो लोग हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा बॉदर नहीं कर रही है, जैसे जो bjp का एटीट्यूड है टुवर्ड्स द माइनॉरिटीज़, तो क्या ये एक चुनौती के रूप में Congress के लिए उभर सकता है? और अगर ये पॉइंट नहीं है तो Congress के लिए चुनौती इस समय क्या है? एंटी इनकम्बेंसी वाकई में है या नहीं है? रिबेल फैक्टर कितना पोटेंशियल है, क्योंकि 22 लोग ऐसे हैं, करीब 21 या 22, you can correct me if I am wrong, कि जिनके टिकट्स
बाईस,
जी
कटे हैं, तो ये क्या चुनौतियां Congress के लिए बड़ी नहीं हो सकती जिसकी वजह से उनके जो नंबर ऑफ सीट्स हैं वो कम होंगे इस बार 2023 के चुनाव में?
जी। देखिए सुनील जी ने इस पर आ, बहुत सही अपना तर्क रखा, क्योंकि मुस्लिम का जो पॉपुलेशन है आप देखिए वो इतना कम है, तो उसकी चिंता की इनको आवश्यकता नहीं है पॉलिटिकल अपनी वजूद बचा कर रखने के लिए, पहली चीज़।
हम्म। हम्म।
दूसरी चीज़, आप जो बता रहे हैं क्या Congress में ऐसा एटीट्यूड अपनाने पर क्या उनको डेंट लग सकता है, देखिए दो तीन चीज़ें बता रहा हूँ। छत्तीसगढ़ छोटा प्रदेश है, नब्बे सीट असेंबली यहाँ पर, इसमें कम से कम मैं समझता हूँ पंद्रह से अट्ठारह सीट ऐसी थी जहाँ मात्र पाँच हज़ार वोट के डिफरेंस से आ, फैसला हो गया था कैंडिडेट का, जीत हार का फैसला पाँच हज़ार, तो which is a good figure.
हम्म।
अगर अठारह बीस होते हैं संख्या में। अब ये बात बिल्कुल जग जाहिर हो गई क्योंकि हम यहाँ देखते हैं क्रिश्चियन समाज, मुस्लिम में तो कह अभी इस तरह का कोई इनिशिएटिव लिया नहीं, क्रिश्चियनों ने ज़रूर मिल करके एक उन्होंने अपना एक पार्टी बनाया है, और वो पार्टी बनाने उन हार जीत के लिए नहीं बनाया है, उन्होंने अपना एग्जिस्टेंस, अपना वजूद, अपनी ताकत दिखाने के लिए आया है
बिल्कुल।
राइट।
सर्व आदि दल के नाम से।
अच्छा, और इसमें ईसाई समुदाय के ही लोग हैं।
हाँ, और उसके सब सब ऑल ईसाई, हाँ, और उनका स्ट्रेंथ जो वोटर स्ट्रेंथ है वो according to one estimate is about 12 to 13 lakhs across the state.
अच्छा, अच्छा, नहीं तो ये लगभग कितनी विधानसभा सीट्स पे इसका असर पड़ सकता है?
This scattered, that's what I am saying.
हाँ।
अगर 18 सीट, अगर 5000 वोट के फर्क, मैं दो हज़ार अठारह का रिजल्ट बता रहा हूँ, अगर 5000 से कम में डिफरेंस में अगर कैंडिडेट का हार जीत का फैसला हो रहा है तो ये थोड़ा सा वहाँ पर मायने रखता है, वहाँ मायने रखता है बस।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ये इस तरह की चीज़ें हैं। Otherwise Congress is rest assured, वो बिल्कुल इत्मीनान है कि भाई अगर माइनॉरिटी हमको सपोर्ट करे तो बहुत अच्छी बात है, सपोर्ट न करें तो भी हमें कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। राइट।
अब जैसे सुनील जी ने एक बड़ी अच्छी बात बताई कि भाई जैसे पोलराइजेशन की बात है या इस तरह की चीज़ें हैं, तो मतलब मैंने इन्हीं से सीखा भी है, पर ये मालूम भी चला कि भाई देखिए Congress भी पोलराइजेशन कर रही है, bjp पोलराइजेशन कर रही है, ये बात जो आम धारणा बनी हुई है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ।
पोलराइजेशन में एक बुनियादी दौर में फ़र्क ये है कि एक पोलराइजेशन बेस्ड है थोड़ा बहुत पसंद नहीं करना नफरत।
हम्म हम्म।
अगर अब जैसे इन्होंने कहा कि भाई आप गाय को नहीं करते कोई
पोलराइजेशन दोनों पार्टीज कर रही हैं, लेकिन जो पॉलिटिक्स ऑफ एक्सक्लूजन है, क्या वो चीज दोनों पार्टीज कर रही हैं?
हाँ कर रही है।
Maybe BJP is doing it at a greater extent, you know, the politics of exclusion.
Not exactly एक तरह से कहा जाए कि भाई कहीं पर नफरत है कहीं पर नफरत नहीं है।
Hmm
मामला हेट का आता है।
ओके.
अगर पोलराइजेशन में अगर this element of hate तो थोड़ा सा दिक्कत है। पोलराइजेशन करिए आप नहीं कर रहे हैं।
लेकिन एलिमेंट ऑफ हेट कांग्रेस में,
कांग्रेस तो कितना चीज़ कर रही है मैंने if I am correct, Sunil ji, Congress has actually projected as a sole campaigner, you appointed a sole campaigner for for you know uh, Hindutva, soft Hindutva in Chhattisgarh state.
right
मैंने मैंने दो तीन बार इस बात को कहा है कि छत्तीसगढ़ में बीजेपी जो है वो हिंदुत्व की बी टीम है और कांग्रेस हिंदुत्व की ए टीम है यहाँ पर। लेकिन अगर हिंदुत्व का मतलब दूसरे मजहब से नफरत करना है तो शायद अभी नफरत पे की लाइन तक नहीं पहुंची है कांग्रेस पार्टी, वो नफरत पे नहीं
राइट,
हम्म नहीं जा रही है।
जा रही है, वो पॉजिटिव एस्पेक्ट पर जा रही है।
वो एक सिल्वर लाइनिंग है,
यानी जो पोलराइजेशन जो हो रहा है, Congress is also doing religious polarization, BJP is doing communal polarization,
but not based on hate. That is what Congress is not doing.
lacking so far, अभी
हाँ,
So far
तक अभी तक उससे बची हुई है।
thank God, thank God for it.
Thank God, thank God, thank God is. या मेरे जैसा एथिस्ट जो है वो कहेगा कि अभी तक गांधी नेहरू इनको समझ कुछ दे रहे हैं कि ये लोगों को लड़ा नहीं रहे हैं, भड़का नहीं रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन जहाँ तक हिंदुत्व के मुद्दे पे अपना धर्म साबित करके, अपने को हिंदुत्व साबित करके वोट पाने की बात है, Congress is miles ahead of BJP Chhattisgarh में।
हम्म हम्म right राइट। लेकिन अब मैं ये भी समझना चाहती हूँ कि बीजेपी की जो पोजीशन है, पोजीशनिंग है, अपने आप को जो पोजीशन कर रही है, वो कितनी साउंड है एज कंपेयर टू 2018? क्योंकि अगर उस समय 14 या 15 सीट्स बीजेपी को मिली थी, 15 सीट्स I think, हाँ 15 सीटें अगर मिली थी, तो क्या इस बार बीजेपी इस फिगर को आगे बढ़ाने के लिए कितनी एफर्ट लगा रही है, या आपको एफर्ट लगाती हुई नजर नहीं आ रही है?
हाँ पंद्रह सीट थी।
क्योंकि जो रमन रमन सिंह यहाँ के जो बीजेपी के टॉलेस्ट लीडर थे, वो तो बिल्कुल बैक बर्नर पे चले गए थे, अभी एक साल से वो थोड़ा सा नजर आ रहे हैं।
जी।
तो उसका कारण क्या है? क्या बीजेपी ने ये सोचा कि भाई जब तक हम रमन सिंह को नहीं लाएंगे हमारा पार्टी का काम नहीं चलेगा?
देखिए बीजेपी की सेंट्रल लीडरशिप जो रमन सिंह की टीम पर तो भरोसा आज भी करती है, इसलिए उन्होंने रमन सिंह कैबिनेट को पूरा का पूरा टिकट उनको दिया है।
हम्म
रमन सिंह उस actually Raman Singh as a person is a non controversial face, मैं फेस की बात कर रहा हूँ, अपन we are not talking, हम गवर्नेंस की बात नहीं कर रहे हैं।
नहीं, लेकिन 2018 में तो उनके ऊपर भी भ्रष्टाचार के बहुत सारे आरोप थे।
अब हाँ, पूरे सरकार पे, सरकार, हाँ, वो सरकार पे उन पर भी मामला, बहुत सी चीज़ें आई थी, पनामा आया था, बहुत सी चीज़ें ऐसी सामने आया था, जो पिक्चर आई थी।
हाँ, पूरे सरकार पे, हाँ। हम्म।
देखिए अभी Congress bjp के पास जो चीज़ें है, BJP is dependent on state leadership, जो एक जॉइंट लीडरशिप है, but they don't have prominent face to जिसको कि वो एज ए सीएम का चेहरा करके कर सके। तो आप समझिए कि पार्टी में अभी वो एग्जिस्टेंस नहीं है मौजूद।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
मोदी फैक्टर अभी भी पार्टी के लिए बहुत रिलेवेंट है।
हम्म।
जब भी यहाँ आएंगे तो आ, मतलब केंद्र सरकार द्वारा इस राज्य में ने क्या किया, कब किया, कितना किया, अलग अलग वर्गों के लिए कैसे किया, किसान, आदिवासी, पिछड़ा वर्ग, इनके लिए हमने क्या क्या किया, इसका ज़रूर पार्टी उल्लेख करती है अपने इसमें।
एक चीज़ मैं आपसे जो पूछना चाहती हूँ और जो बात आपने कही है उसी को मैं मेरे जहन में जो आ रही है कि जो चीज़ मध्य प्रदेश में दिख रही है, मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान के खिलाफ भयानक एंटी इनकम्बेंसी है, लेकिन केंद्र सरकार के तरफ जो प्रति एंटी इनकम्बेंसी है वो एक कंपाउंडिंग फैक्टर मध्य प्रदेश के इलेक्शन में हो रहा है। और ये बात मैं आपको इसलिए ऑन रिकॉर्ड बोल रही हूँ क्योंकि बहुत सारे bjp के लीडर्स जो शिवराज सिंह चौहान के कैंप के हैं उनका ये कहना है कि भाई मोदी जी का जो जादू है वहाँ मध्य प्रदेश में नहीं चल रहा है, मोदी जी की रैलीज में भीड़ भी नहीं पहुँच रही है, मोदी जी को कोई सुनना नहीं चाहता है, तो वहाँ पे कंपाउंडिंग फैक्टर है।
हम्म
मोदी का जादू 2018 में छत्तीसगढ़ में भी नहीं चला।
लेकिन हाँ।
मैं आपको बतलाता हूँ, 2014 के जिस लोकसभा चुनाव की वजह से मोदी आए सत्ता में, उसमें छत्तीसगढ़ ने 9 या 10 सीटें दी थीं।
हम्म।
हर बार 9 या 10 सीटें रमन सिंह ने, एक बार 11 सीटें दी रमन सिंह ने लोकसभा की, यहाँ पे सारी की सारी सारी की सारी 10 11 ऐसे सीटें देते रहे यहाँ की।
हम्म हम्म ऐसे कीजिए।
मोदी को तो छत्तीसगढ़ ने प्रधानमंत्री बनाया लोकसभा की सीटें देके, यहाँ का हाईएस्ट स्ट्राइक रेट था देश में
यस।
हाँ, एग्जैक्टली, हाँ।
ऐसा। लेकिन मोदी ने छत्तीसगढ़ को हरवा दिया अगला चुनाव, जो कि रमन सिंह का 2018 का चुनाव था।
हाँ, मैं एग्जैक्टली यही चीज़ बोल रही हूँ, यानी कि मोदी का जादू छत्तीसगढ़ में इस समय नहीं चल रहा है। और उनके कंपैरिजन में मेरे ख्याल से जो मैं चीज़ आपसे पूछना चाह रही थी उसी बात पे सुनील जी ने कहा कि मोदी के आगे, मोदी क्या bhupesh baghel के आगे फीके पड़ रहे हैं, ये जो सवाल है मेरा यहाँ के चुनाव के संदर्भ में पूछ रही हूँ।
हाँ, उस उस संदर्भ में आप देखें तो भूपेश का जो एक पूरा एक ऑरा है जो उन्होंने अपना क्रिएट किया लोगों के बीच में रह करके।
हम्म।
अच्छा, क्योंकि वो यहाँ के सरकार के मुखिया हैं तो वो चीज़ों को उस तरह से अपने आप को लोगों के साथ रिलेट कर पाते हैं। वो वो जानते हैं कि मैं छत्तीसगढ़ का बेटा हूँ, इसलिए जो भूपेश है तो भरोसा है का जो वेटेज है वो आज के संदर्भ में मोदी है तो मुमकिन से ज़्यादा इसलिए भी दिख रहा है क्योंकि बहुत सी चीज़ें होती है जो सेंटर की जो पॉलिसीज है उससे आम जनता को थोड़ा सा आहत हो रही है, चाहे वो महंगाई लें, ठीक है,
हम्म। हम्म। नहीं तो क्या ये सही बात है कि केंद्र की बहुत सारी जो पॉलिसीज़ हैं वो यहाँ तक नहीं पहुँची हैं, जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना, उसके बारे में मैं सुन देख रही थी।
आवास योजना, दो चीज़ें bjp ने बहुत अच्छा किया है जो जो लेकिन देखिए, शुरू के चार साल bjp ने आम जनता से, आम मानस से जुड़े हुए बहुत से मुद्दे उठाई नहीं थी।
हम्म, हम्म,
ये तो पिछले छः आठ महीने से इनका एग्रेसिव जो पोस्चर है और जो अपने आप को गियर अप किए हैं इन्होंने, वो दिख रहा है।
हम्म।
अभी bjp ने दो ऐसे मुद्दे उठाए हैं जो मुझे लगता है कि उसका अपील वैल्यू है, लेकिन उन्होंने थोड़ा लेट लेट किया उन्होंने।
हाँ।
अब जैसे क्या वो पीएससी का जो घोटाला है, जहाँ पर पब्लिक सर्विस कमीशन का घोटाला है वो, और आप जिन्होंने बताया आवास, गरीबों के लिए आवास, ये दो मुद्दे जो है उनका बहुत एक वैलिड प्रतीत होता हुआ दिखता है ये।
हाँ, हाँ। पब्लिक सर्विस कमीशन वाला। हाँ। हम्म। हम्म, हम्म।
लेकिन क्या सिर्फ ये दो मुद्दे पर आपको लग रहा है कि भाई भूपेश सरकार का जो एक छवि है या, या भूपेश का अपना व्यक्तिगत जो उनका एक उठाव है, उसमें कोई बहुत चोट पड़ेगी?
हाँ। मायने वाली चीज़ नहीं है।
हाँ, ऐसी ऐसा कोई मायने दिखता नहीं है ये।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब वो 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 उस पर निर्भर करता है, जैसे आपने बताया, अब जैसे 22 कांग्रेस के जो सिटिंग एमएलए है उनको हटा दिया, अब उस पे से भी ऐसा कुछ हो रहा है, जैसे मैंने बताया 18 सीट्स ऐसे हैं, पंद्रह अठारह, जिसमें कि 500 से कम, पाँच हज़ार से कम में फैसला हो गया।
हम्म।
अब इन ये कितने इसमें रेबल होते हैं, कितने अगेंस्ट जाते हैं।
हम्म।
तो अभी 2018 में जो वोटिंग परसेंट डिफरेंस था वो शायद 11% था, Congress bjp या कांग्रेस का जो वोट फर्क था वो voting percent which was highest.
हम्म। हम्म। Right.
आप देखिए 2013 में सिर्फ point seven seven one percent पर उन्होंने पॉइंट वन परसेंट से वन परसेंट से कम में रमन सरकार बन गई थी।
हम्म।
उससे पहले भी two point two percent something था।
हम्म।
तो आप ये देखिए इस परसेंटेज को खाई को पाटने के लिए bjp कितनी सफल होगी, उनकी क्या रणनीति है। मुझे कभी लगता है कि इन्होंने थोड़ा सा जनता से जुड़ाव वाले बहुत से मुद्दे को उठाने में थोड़ा उन्होंने देर कर दी।
देर कर दी, और पहले अगर उठाया होता तो शायद कुछ फायदा मिल सकता था।
तो हाँ, वो रेजोनेंस वाले जो आप बात करते हैं ना, एक जनता के बीच में रेजोनेंस का अपील बना रहता है।
हाँ। हम्म, हम्म।
ये है मोदी फैक्टर इसलिए इंपॉर्टेंट प्ले करता है। जैसे सुनील जी ने बताया कि हमने हमेशा यहाँ छत्तीसगढ़ ने उनको सरकार बनाने में मदद की। पिछले बार ग्यारह में से नौ सीट यहाँ से bjp को bjp को गया है, तो it makes a difference.
नौ सीट।
तो अब आप जैसे उस पे उस संदर्भ में भी आप देखिए तो मोदी गवर्नमेंट और भूपेश गवर्नमेंट में जो फ़र्क दिख रहा है वो फ़र्क दिख रहा है कि कौन जनता से जुड़े हुए मुद्दे को कौन ज़्यादा अपील वैल्यू रखता है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। लेकिन जो दूसरी बात भी है कि चुनाव में मुख्य मुद्दा अगर आम वोटर के लिहाज से देखा जाए तो वो क्या है? आ, उनके लिए आज क्या चीज़ें ज़्यादा मायने रख रही हैं कि जो चावल दिया है या फिर जो गोबर की जो इकोनॉमी है उसको किस तरीके से अपलिफ्ट किया है Baghel ने, आज क्या ये चीज़ें ज़्यादा घर कर रही हैं? तो अगर ये चीज़ ऐसा है और यही पॉलिटिकल रियलिटी है तो मेरा जो सवाल है कि कांग्रेस क्या केवल रूरल और सेमी अर्बन एरियाज़ में अच्छा कर रही है और अर्बन एरियाज़ में कांग्रेस की हालत क्या पतली है?
दो चीज़ें हैं, छत्तीसगढ़ को हम एक होमोजीनियस यूनिट मानकर नहीं चल सकते।
हम्म।
यहाँ का जो आदिवासी इलाका है, जो साउथ छत्तीसगढ़ है बस्तर, और नॉर्थ छत्तीसगढ़ है सरगुजा, इसकी कंडीशन अलग है, वहाँ के मुद्दे अलग हैं।
राइट,
जो दक्षिण छत्तीसगढ़ है बस्तर, वहाँ पर मुद्दे जो हैं, जो आदिवासी ईसाई बन रहे हैं और उनके खिलाफ हिंदुत्व ताकतें जो हमले कर रही हैं, ये एक मुद्दा है एक।
वो इशू है। हाँ,
दूसरा, बहुत कम हो गया है, रमन सिंह सरकार के मुकाबले बहुत कम हो गया है, लेकिन पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस का वायलेंस आम आदिवासियों पर जारी है।
मैं इनफैक्ट मैं इनफैक्ट ये सवाल मैं आपसे करने वाली थी कि जो नक्सलाइट एरियाज हैं, जगदलपुर और बस्तर, ये सब जो तमाम इलाके हैं, वहाँ पर एक डर और खौफ का एक माहौल होता था कि आप उन एरियाज में जाएंगे तो आपको दो लोग साथ में लेके जाने हैं।
जी जी, नहीं नहीं,
वो माहौल क्या अब आज छत्तीसगढ़ से गायब है?
हाँ, गायब नहीं है, बहुत डाइल्यूट हो चुका है, लोग आदि हो चुके।
तो उसका कारण क्या है? उसका कारण आपको क्या लगता है?
उसका कारण उसका कारण यह है कि सिक्योरिटी फोर्सेस की एक तो ग्रेजुअल प्रेजेंस उन इलाकों में बढ़ी है, लगातार बढ़ते चल रही थी, रमन सिंह के रहते हुए भी बढ़ गई थी।
अच्छा, ओके, हाँ,
Bhupesh Baghel का नक्सलियों के साथ उस तरह का कोई कन्फ्रंटेशन नहीं है जैसा कि bjp का पूरे देश में रहता है।
नहीं, लेकिन जो केंद्र सरकार की एक सरेंडर पॉलिसी थी, मेन स्ट्रीमिंग किया गया नक्सलाइट्स की,
केंद्र की नहीं थी, राज्य की
वो राज्य सरकार
नहीं
थी वो।
की
राज्य सरकार की, लेकिन केंद्र ने भी उसको टाइम टू टाइम बोला ना कि भाई हमने हाँ। इनको एनकरेज किया।
हाँ, लेकिन लेकिन छत्तीसगढ़ में राज्य सरकार ही कर रही थी, पहले भी कर रही थी, अभी भी कर रही है।
ओके, तो नक्सलिज्म को खत्म करने का जो क्रेडिट है वो फिर Bhupesh Baghel को ही जाएगा।
अब नक्सल, हाँ, खत्म नहीं, खत्म अभी, खत्म से अभी हम करीब 40 साल पीछे हैं।
नहीं, खत्म नहीं, नहीं, खत्म करने का मतलब है कि जो डाइल्यूट हुआ है और सिक्योरिटी इशू इतना बड़ा इशू नहीं है अब।
हाँ, ये इस सरकार को ही क्रेडिट, अगर अगर वहां पे 2000 मौतें हो जाती तो डिस्क्रेडिट तो इसी को मिलता, तो क्रेडिट की हकदार भी यही गवर्नमेंट है।
हम्म, राइट,
लेकिन एक दूसरा मुद्दा मैं आपसे कह रहा हूं कि धान और कर्ज माफी इससे परे आदिवासियों के बीच में एक ये मुद्दा है, ईसाई अगर वो बन रहे हैं, ये धर्मांतरण नहीं है, क्योंकि पहले उनका कोई धर्म नहीं था, वो प्रकृति पूजक थे।
हम्म, हम्म, राइट,
ये पहली बार धर्म एडॉप्ट कर रहे हैं, ये धर्मांतरण नहीं कर रहे हैं। भाजपा इसको धर्मांतरण कहती है, कई बार उनके झांसे में आके कांग्रेस भी धर्मांतरण बोलने लगती है। ये धर्मांतरण है नहीं, ये आदिवासी पहली बार ईसाई बने हैं, ठीक वैसे ही जैसे कि कोई आदिवासी हिंदू बन जाते हैं।
हम्म, नहीं, लेकिन फिर अगला सवाल ये भी है ना कि ईसाई धर्म ही क्यों अपना रहे हैं, और अगर ईसाई धर्म अपना रहे हैं तो फिर bjp को ये कहने का मौका मिल जाएगा कि वो रिलीजियस कन्वर्जन कर रहे हैं।
नहीं, हिंदू भी नहीं, वो नहीं, वो हिंदू धर्म में भी आ रहे हैं, बहुत सारे लोग हिंदू तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं, बहुत सारे ईसाई तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं।
अच्छा,
दूसरा, कॉन्स्टिट्यूशन में उनको जो रिजर्वेशन जिस पैमाने पे दिया गया है परिभाषा में, उसमें आदिवासी कोई भी धर्म अपना ले, अगर उनके रिलीजियस रिचुअल जो है, प्रकृति पूजा अगर कर रहे हैं तो उनका रिजर्वेशन कंटिन्यू है।
राइट, ओके।
ये एक बड़ा फर्क है बुनियादी।
राइट
दूसरा एक बात जो नॉर्थ और साउथ दोनों तरफ लागू होती है वो है पेसा, जो पंचायत कानून इन इलाकों में, शेड्यूल एरिया में पंचायत कानून, ये बहुत बड़ा मुद्दा है। इसको लेकर अरविंद नेताम की पार्टी जो हमर राज पार्टी बनाई है उन्होंने, वो मैदान में है। उसका सबसे बड़ा मुद्दा यही है पेसा। पेसा के मामले में इस सरकार ने एक बेईमानी की है। जो उस कानून में एक प्रावधान था जिसके रूल्स स्टेट फ्रेम करती है, उसमें रूल में ये था कि आदिवासी इलाकों में कुछ भी होने पर वहाँ ग्राम सभा से अनुमति ली जाएगी।
राइट
उसको सरकार ने चेंज कर दिया, उसको कर दिया उनसे परामर्श किया जाएगा।
ओके।
अब आप बतलाइए, मुझको आपसे परमिशन लेना है, मैं आपका मोबाइल फोन लेना चाहता हूँ तो मुझको परमिशन लेनी पड़ेगी। अब उसको कंसल्टेशन में बदल दिया।
right.
मैं आपसे पूछूंगा मैं आपका मोबाइल फ़ोन ले लूं तो क्या कैसा रहेगा, क्या रहेगा, आप कहेंगे नहीं नहीं ले सकते, तो भी मैं ले लूंगा, मैंने कंसल्ट कर लिया था उनसे।
हाँ, कंसल्ट कर लिया।
ये बुनियादी फर्क है। तो उत्तर छत्तीसगढ़, दक्षिण छत्तीसगढ़ दोनों तरफ के आदिवासी, उनके साथ ये धोखा हुआ है। पेशा को लेके ये मुद्दा है, ये हमको शहर में बसे हुए लोगों को नहीं लगता ये मुद्दा है। दूसरी तरफ
नहीं तो क्या ये चीज़ फिर Baghel सरकार के खिलाफ है?
खिलाफ खिलाफ जाएगी आदिवासी इलाकों में, इसलिए जाएगी खिलाफ में, they are going to lose votes, they are going to lose votes, they are going to lose votes to several sections.
So are they going to lose votes? क्या Okay okay
Number one, Aam Aadmi Party कुछ सीटों पे लड़ रही है, almost half of the seats, आधे से थोड़ी ज्यादा। इंडिया कोलिशन में रहने के कारण दोनों के बीच उतना एग्रेसिवनेस नहीं है अभी। दूसरा, वोट काटेगी, कुछ काटेगी।
लेकिन वोट तो काटेगी आम आदमी पार्टी भी।
लोगों का अंदाज है जितना वोट काटेगी तीन चौथाई या ज़्यादा वोट कांग्रेस का रहेगा, बीजेपी का बहुत कम काटेगी।
राइट
बीजेपी वाले केजरीवाल नाम से नफरत करते हैं तो बीजेपी सिंपेथाइजर भी केजरीवाल को वोट नहीं देंगे, कांग्रेस के कटेंगे वोट। पहला, कांग्रेस से अलग होकर अरविंद नेताम ने हमर राज पार्टी बनाई है, वो कैंडिडेट खड़े कर रहे हैं, वो कांग्रेस के वोट काटेंगे। दो, सीपीआई के कैंडिडेट पिछले मुकाबले इस बार ज़्यादा हैं, ज़्यादा मजबूत हैं, वो जितने वोट काटेंगे वो कांग्रेस के काटेंगे। जोगी पार्टी जो है कांग्रेस से निकली हुई है, अमित जोगी अचानक पिछले 15-20 दिनों में भारी ताकत के साथ कैंडिडेट सब जगह खड़े कर रहे हैं, और अगर मेरी जानकारी सही है तो पार्टी टिकट के साथ वो पैसा भी दे रहे हैं चुनाव लड़ने के लिए कैंडिडेट्स को।
अच्छा,
कहाँ से आया है इतना पैसा पता नहीं, लेकिन दे रहे हैं।
नहीं तो उनको समर्थन किसका मिला हुआ है?
अभी अभी तक जाहिर तौर पर यानी टेबल के ऊपर किसी का समर्थन मिला है नहीं मिला है, टेबल के नीचे कहाँ है ये मुझको नहीं मालूम।
सब बैक एंड। Right right
दूसरा, दो पार्टियां और, एक बहुजन समाज पार्टी मायावती की, मायावती का एटीट्यूड आप पूरे देश में देख रही हो कि किस तरह बीएस भाजपा के लिए सॉफ्ट चल रही है वो। छत्तीसगढ़ में भी वो वोट काटेंगी तो कांग्रेस के काटेंगी। एक और यहाँ की मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ की आदिवासी पार्टी है गोंडवाना गणतंत्र पार्टी, जीजीपी। अब गोंडवाना गणतंत्र पार्टी जितने भी वोट काटेगी आदिवासी वोट रहेंगे, जिन पे कांग्रेस ज्यादा दांव लगा सकती थी।
राइट।
ये पांच अलग अलग सेक्शन हैं जो मेनली आदिवासी इलाकों में कांग्रेस के वोट काटेंगे।
नहीं, लेकिन फिर अब ये जो अगला सवाल है, ये बहुत अच्छी तस्वीर जो अभी सुनील जी ने बताई है कि आदिवासी इलाकों में कांग्रेस के वोट्स कटेंगे, कितने वोट्स कटेंगे और इससे कितनी सीटों पर प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि कुल मिलाकर नब्बे सीट्स हैं और अगर आप इन इलाकों की बात करें जहां पर जो ट्राइबल डोमिनेटेड इलाके हैं, जहां पर ये सारे इश्यूज हैं, पीसा का मामला है, रिलीजियस कन्वर्जन है, parties like Aam Aadmi Party, they are very active, parties like BSP, Congress को कितना नुकसान इससे हो सकता है?
हम्म। देखिए, आदिवासी आज के दौर में जो आदिवासी समाज है वो काफ़ी जागरूक हो गया है।
हम्म।
जैसे हम नक्सली की बात कर रहे हैं तो नक्सली बेल्ट में जो एक सिक्योरिटी और जो एडमिनिस्ट्रेटिव, मैं वही बता रहा हूँ,
नहीं तो क्या Chhattisgarhiya pride is not working with the tribal
नहीं, वो बिल्कुल ही नहीं है,
नो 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 नो, उनका मतलब नहीं है,
dominated areas? They
बिल्कुल ही नहीं।
उनका मतलब ही नहीं है।
they they have nothing to do with that.
हाँ
उस उस cultural pride का हिस्सा ही नहीं है
Right,
नहीं है वो, हाँ
वो।
right.
उनके त्यौहार अलग हैं, उनके रीति रिवाज अलग हैं।
Hmm
bhupesh Baghel जो कर रहे हैं, ये जो मैदानी छत्तीसगढ़ है,
hmm
सेंट्रल,
नॉर्थ और नॉर्थ और साउथ को छोड़ दें छत्तीसगढ़, तो बाकी जो मैदानी इलाका है,
हम्म, हाँ
hmm
ये कल्चरल प्राइड केवल उन्हीं रीजन को, उसी रीजन को रिप्रेजेंट कर रहा है।
not for the Adivasi, right.
no no no.
हाँ, आप आपका क्या?
तो तो ये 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 जो सिक्योरिटी और एडमिनिस्ट्रेटिव वैक्यूम था ये भर दी गई।
हम्म हम्म
This this is over the period of time, ये शुरू चला रहा ये ये नहीं कि इस सरकार की तरफ से कुछ ऐसा बहुत ज़्यादा अमूल चूल पॉलिसी आ गया वो कि आपका सिचुएशन हालात बड़े सुधर गए। इस ऑन गोइंग प्रोसेस जो पिछली सरकार शुरू की गई थी वो दिस चल रही है।
राइट।
तो आप देख रहे हैं सिचुएशन बहुत अच्छा हो गया। इलेक्शन कमीशन ने भी कहा है कि हम इस बार आशा कर रहे हैं बस्तर में पोजीशन और हमारे वोटिंग परसेंटेज will rise बढ़ेगा।
हम्म
अब आपका प्रश्न में आते हैं, वो कुल नब्बे में से उनतीस जो सीट्स हैं वो शेड्यूल ट्राइब की है, उसमें से शायद छब्बीस, पच्चीस छब्बीस पर कांग्रेस है, बाकी है बीजेपी।
हम्म
तो BJP actually nothing to lose. तो आप जैसे साउथ में अगर आप जाएंगे तो वहाँ भी बीजेपी को कांग्रेस को नुकसान है, उनको अभी वर्तमान स्थिति में उनके बारह हैं, पूरे बारह।
हम्म
तो बारह में से बारह रहेंगे। मेरा अपना पर्सनल अनुमान है, जो मैं वहाँ घूमा हूँ, जो मैंने अपने परसेप्शन पाया, जो वोट कटेंगे, जैसा भी अब चर्चा में आया, जो वोट कटेंगे एक तो वो, और जागरूकता जो है उनका कि हमारे कानून में कहाँ दखल हुआ, किस तरह क्या हुआ, उसका अवेयरनेस आदिवासियों में बढ़ गया है।
डाइल्यूट किया है, हाँ। हम्म।
तो वो नॉर्थ में भी कमोबेश वही स्थिति है। चौदह में से बीजेपी को कुछ खोने का नहीं है, उसको गेन करने का ही है। अब वो गेन किस तरह से, किस पैमाने पर होगा, वो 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 आपके आदिवासी के मोड
नहीं, लेकिन अगर ये एक चैलेंज है कांग्रेस के लिए आदिवासी इलाकों में, तो मेरा मुझे एक ऐसी सवाल जहन में आया कि क्या आरएसएस के जो ग्रास रूट वर्कर्स हैं, क्या वो इन इलाकों में बहुत ज़्यादा सक्रिय आपको नज़र आ रहे हैं ट्राइबल इलाकों में? क्योंकि जाहिर सी बात है कि वहाँ पे एक बड़ा चैलेंज कांग्रेस के लिए उभर रहा है। So are they very active, the the grass root workers of RSS?
Adivasi देखिए आरएसएस एक फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन वनवासी वनवासी आदिवासी कहते जो वो शुरू से ही एक्टिव रहा है उस एरिया में।
अच्छा, राइट राइट, वनवासी कल्याण आश्रम और ये सब जो, हाँ,
जशपुर में तो उनका शायद स्टेट का वहाँ पर एक मेन हाँ मेन उनका ऑफिस है, तो हाँ वनवासी कल्याण, तो वो तो शुरू से एक्टिव रहे इसको लेकर के, और उन्हीं की तरफ से ये सब विचार में जो जो मैसेज आते हैं कि भाई धर्मांतरण हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, ये सब चीज़, हाँ, सो ऑल these things उनका उनका प्रेजेंस तो है, उनका काम भी हो रहा है।
so this is all being spread by RSS.
पिछली बार में जो ऐसी खबरें आई थी पार्टी के अंदर से भी या बाहर से भी कि आरएसएस वालों ने अपने आप को घर के अंदर कैद कर लिया, पार्टी के लिए कुछ नहीं किया क्योंकि उनकी एक नाराज़गी थी। इस बार वो चीज़ नहीं है, इस बार वो बहुत प्रोएक्टिव रोल प्ले कर रहे हैं और मैदानी के साथ साथ वो आदिवासी बेल्ट में कई जगह अपनी मौजूदगी दर्शा रहे हैं। अब कभी-कभी ऐसा लगता है कि जो 2018 के जो रिजल्ट्स आए हैं तो छत्तीसगढ़ एक अजूबा प्रदेश भी कभी-कभी दिखता है कि 68 और 15
एग्जैक्टली.
वो सब
<laughs> या या अच्छा, एक एक इशू और है, बस चलते चलते उस पर सुनील जी आपसे बात करना चाहती हूँ कि इस बार कास्ट सर्वे का इशू जो राहुल गांधी जिसके बारे में बार बार बात कर रहे हैं, वो भी एक बड़ा इशू है और यहाँ पे ओबीसी की पॉपुलेशन भी अच्छी खासी है। कितना बड़ा इशू ये ओबीसी का इस बार चुनाव में है और क्या ये वाकई में लोगों के मन में घर कर चुका है ये मुद्दा?
देखिए, मुझको लगता है कांग्रेस के पास और इंडिया गठबंधन के पास हिंदुस्तान में आज अगर कोई सबसे बड़ा अकेला मुद्दा है तो वो कास्ट सेंसस है।
तो ये कास्ट सर्वे का,
बिहार में इन्होंने साबित कर दिया, बिहार में साबित हो गया कि ओबीसी को जितना गिना जाता था उससे डेढ़ गुना है वहाँ पर ओबीसी। तो उनका समाज में दखल, उनकी पार्टी में टिकट, इलेक्शन में सभी चीज़ों में फिर बदल होगा, पूरा एटीट्यूड बदलेगा। राहुल गांधी, सोनिया गांधी ने पार्लियामेंट में कहा कि हम कास्ट सेंसस तुरंत करवाया जाए, महिला आरक्षण के साथ साथ उन्होंने कहा, दोनों ने। राहुल गांधी बाहर आकर हर हर पब्लिक मीटिंग में कह रहे हैं, हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे हैं कि जहां हमारी सरकार बनेगी हम कास्ट सेंसस करवाएंगे। आप मान लीजिए हिंदुस्तान की राजनीति में अगर आज कोई सबसे बड़ा एक मुद्दा है तो उधर मंदिर बन गया, अब हिंदू हिंदुत्व तो कोई मुद्दा नहीं है, मंदिर बन रहा है, अब बन गया है करीब करीब।
तो वो ये
ओबीसी जो है ये सबसे बड़ा मुद्दा है। छत्तीसगढ़ में ओबीसी सबसे बड़ा मुद्दा इसलिए है, छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री, विधानसभा अध्यक्ष, यहाँ पर भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष, भाजपा का नेता प्रतिपक्ष, ये तमाम लोग ओबीसी कम्युनिटी के हैं, बीजेपी और कांग्रेस के दोनों के। और बिहार से जो शुरू हुआ है कास्ट सेंसस वाला मामला, छत्तीसगढ़ में ओबीसी का रिजर्वेशन Bhupesh Baghel गवर्नमेंट ने बढ़ाकर 27 फीसदी कर दिया। विधानसभा में दोनों पार्टियों ने साथ दिया इसका कि हाँ 27 फीसदी हो जाना चाहिए। राजभवन में जाके रुक गया क्योंकि जो कास्ट सेंसस नहीं लेकिन कास्ट काउंट जो यहाँ करवाया गया था Bhupesh Baghel उसको हेड काउंट कहते हैं ओबीसी कम्युनिटी का हेड काउंट जो करवाया गया था उसके आंकड़े राज्यपाल ने मांगे लेकिन Bhupesh Baghel ने दिए नहीं।
हाँ, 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 हाँ।
नहीं जी।
ओके।
उसको अभी तक असेंबली में भी नहीं रखा, उसको पब्लिक भी नहीं किया।
नहीं तो इस पे सवाल नहीं हुआ कि क्यों नहीं उन्होंने किया?
बहुत सवाल हो रहे हैं, लेकिन जब अभी किसी ने यहाँ सवाल किया उनसे कैमरों पर ही तो उन्होंने कहा कि आपको भरोसा नहीं है क्या कि यहाँ साढ़े तिरालीस फीसदी ओबीसी है ऐसा।
हम्म।
तो उतना ज़्यादा कोई सीएम से बहस यहाँ पे ऐसे करते नहीं है लोग।
हम्म, हम्म। नहीं, लेकिन ये तो बहुत वाजिब सवाल है कि अगर उन्होंने हेड काउंट किया है तो हेड काउंट किया है तो उसको बताने में क्या हर्ज है?
तो हाँ। नहीं, और इट
राहुल गांधी अपनी हर रैली में बोल रहे हैं इस बात को।
जैसे हाँ।
और और ये डॉक्यूमेंट है।
हम्म।
लेकिन मैं कुल मिलाकर जो बात कह रहा हूँ वो ये है, अगर आप दोनों पार्टियों की टिकट्स भी देखें, दोनों पार्टियों ने ओबीसी को इतने टिकट दिए इतने टिकट दिए हैं जिसकी हद नहीं।
हम्म। ओके।
आदिवासी और दलित सीटों को तो आप छू नहीं सकते, वो तो रिजर्व है। लेकिन बाकी सीटों पे दोनों ही पार्टियों ने साहू, कुर्मी, यादव, ओबीसी को भर दिया है एकदम।
ज्यादा कैंडिडेट्स को।
यानी जनरल कैटेगरी के लिए जो मेरा अंदाज है पंद्रह पंद्रह सीटें बची हैं अनारक्षित तबके के लिए नब्बे में से दोनों पार्टी के। तो ओबीसी इतना बड़ा मुद्दा है। और दूसरी बात मैं बतलाऊं आपको, राष्ट्रीय स्तर पर नीतीश कुमार जितना बड़ा ओबीसी नेता है, उससे बड़े ओबीसी नेता Bhupesh Baghel छत्तीसगढ़ में है। और शायद Bhupesh Baghel को देखते हुए
नहीं तो ये जो ओबीसी की राजनीति है इसका काट क्या bjp के पास है इस समय? भले उन्होंने टिकट्स बहुत सारे लोगों को दिया हो।
इसका कोई काट नहीं है, चूंकि उन्होंने देश में कास्ट सेंसस का विरोध किया है।
राइट।
तो ओबीसी पूरे देश के मान चल रहे हैं कि तुम हमारी जाति जनगणना करवाना नहीं चाहते हो, तुम डरे हुए हो कि हिंदुओं के बीच ओबीसी आबादी इतनी अधिक दिखेगी, हम इतने बड़े दिखेंगे, तुम उसका विरोध कर रहे हो, तुम हमारा हक पाने से हमको रोक रहे हो।
हम्म। राइट।
तो bjp जो है वो तो कास्ट सेंसस की ट्रेन मुंबई की लोकल, लास्ट लोकल छूट गई bjp की, अब उसको दौड़ के नहीं पकड़ सकती bjp.
नहीं पकड़ सकते। चल हाँ, अब समय कम है, एक एक लाइन का जवाब मैं चाहूँगी। चुनाव में आ, मुश्किल से नौ या दस दिन बचे हैं, आज उनतीस
पहला फेज़ का। जी
हाँ
तारीख हो चुकी है,
जी।
हाँ।
पहला फेज सात तारीख को है। आपको क्या लगता है, बीस सीटें हैं इस बार पहले फेज में, आ, लेकिन मैं आगे के फेज की भी बात करना चाह रही हूँ क्योंकि हमने यहाँ पे पूरे कंप्लीट तस्वीर की बात की है छत्तीसगढ़ के।
जी।
क्या अनुमान है, नब्बे में से कितनी सीटें कांग्रेस को मिल सकती हैं और कितनी सीटें bjp के हाथ में जा सकती हैं अंदाजन?
हाँ मेरा हाँ मेरा जो अपना अनुमान है, जो हमने फील्ड अब तक जितना हमने कवरेज किया है, हम अलग अलग ज़िलों में गया हूँ, लगभग लग रहा है कांग्रेस का तो एक एज दिख रहा है। फिगर कोट करना थोड़ी सी
जल्दबाजी होगी होगी।
जल्दबाजी होगी, लेकिन फिर भी 50 प्लस तो दिख ही रहा है आज की तारीख में।
अच्छा।
आप इसी के बीच में एक बड़ा रोचक चीज़ है मैं आपको बता रहा हूँ।
हम्म।
कुछ कांग्रेस के लीडर है, आप सबसे ज़्यादा उठना बैठना होता है, तो उन्होंने बोला कि भाई हमारे संख्या आ जाने से सरकार बन जाएगी, इसकी गारंटी कौन देगा।
हम्म।
मतलब समझिए
हम्म हम्म
मतलब एक डर है मन में।
आपको फिगर उतना लाना है जो कर्नाटक में आया है।
हम्म हम्म हम्म।
राइट, एग्जैक्टली।
तो ये
कमलनाथ जैसा आएगा तो कमल में जाएगा।
तब तो फिर सरकार हाँ टूट जाएगी फिर तो सरकार।
yes that is the bottom line.
यानी कि ये डर है भू- bhupesh Baghel की सरकार को।
अंदर पे तो ये चीज़ें हैं। तो आप अगर 46 सिंपल मेजॉरिटी 46 यस 46 अगर सिंपल मेजॉरिटी है तो आपको मा, इतना मार्जिन लेके चलना है कि एटलीस्ट 55 प्लस में रहें तब तो चीज़ें दिखे स्टेबल।
ओके। और जिसके बारे में लोग बात नहीं कर रहे हैं बहुत ज्यादा। हम्म। हम्म।
अदरवाइज Congress के अंदर भी एक एक थोड़ा सा बेचैनी बेचैनी एक तरह की है इस तरह की चीज़ें।
सुगबुगाहट है। राइट राइट।
एजाज, तुम्हारी अगली हेडलाइन बनती है, कमलनाथ जितना पाएगा तो कमल में जाएगा।
बस चलते चलते एक आखिरी सवाल बस आपसे करूंगी
ब्रिलियंट।
हाँ
कि अगर ये एक बहुत बड़ा डर है Bhupesh Baghel का, जिसके बारे में ऑन रिकॉर्ड बहुत सारे लोग नहीं बोल रहे हैं, लेकिन एक बहुत ही लॉजिकल सवाल है कि अगर आपकी 46 सीट्स Congress की नहीं आती हैं तो वही हाल होगा जो कमलनाथ की सरकार का होगा।
हाँ,
Is this the biggest solace for BJP? और सबसे बड़ा उनकी उम्मीद यही है कि इतनी सीटें Congress की ना आए और उसके बाद तो हम तो ऑपरेशन Lotus करके तोड़ लेंगे सरकार।
नहीं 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 नहीं, ये तो पोलिंग और काउंटिंग के बाद की नौबत आप बतला रही हैं।
अच्छा। हम्म।
bjp के बड़े बड़े नेता, जिनमें उनके देश के जो नेता यहाँ आके इंचार्ज हैं चुनाव के, वो भी, उनसे मेरी बात हुई। उनसे मैंने कहा कि आज तो Congress के सामने आपका नरेशन कुछ भी नहीं दिख रहा है, क्या नरेशन है आपका?
हम्म।
उन्होंने कहा सुनील जी देखते रहिए, नरेशन एक दिन में बदलता है, देखते रहिए, नरेशन एक दिन में बदलता है। उस एक दिन में ये किस करिश्मे की उम्मीद कर रहे हैं? कहीं से कोई उल्का पिंड आके गिरेगा, कहीं कोई ईटी आ जाएगा किसी दूसरे ग्रह से, कि ईडी आ जाएगा, क्या होगा, ये क्या उम्मीद कर रहे हैं मुझको नहीं मालूम।
हम्म। नहीं, नहीं, जैसे राजस्थान का चुनाव है, राजस्थान के चुनाव में देखिए कितना बड़ा बदलाव हुआ, टर्निंग पॉइंट ये ईडी की रेड्स हो गई, सब लोग
हम्म, हाँ
यस यस यस।
कह रहे हैं कि ये तो बिल्कुल टर्निंग पॉइंट के रूप में साबित हो रहा है।
हाँ हाँ हाँ
क्या छत्तीसगढ़ के चुनाव में ये जो टर्निंग पॉइंट है ये भी आना बाकी है?
हाँ, मुझको bjp का ये कहना याद है अभी अच्छे से।
हम्म, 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 हम्म।
bjp यही कहती है, आप देखते रहिए, आप देखते रहिए, हमारे हमारे वायदे जो हैं वो Congress से 21 रहेंगे।
ओके। हम्म।
कोई टर्निंग पॉइंट टर्निंग पॉइंट नहीं कहते, वो कहते हैं कुछ ऐसा होगा, आप वेट कीजिए, कुछ ऐसा होगा, एक दिन में नरेशन चेंज हो जाएगा।
जी।
तो bjp अभी काउंटिंग के बाद वाला जो है कमलनाथ वर्सेस कमल, उस पर अभी नहीं जा रही है, वो दूर का है, वो तो आखिरी में ऑप्शन है ही अभी, लेकिन वो उससे कम में अभी वो वोटिंग के पहले किसी करिश्मे की उम्मीद अभी भी कर रही है।
हम्म, हम्म। बाद में, हाँ। हम्म।
इसमें एक चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा, जैसे लोग हमेशा पूछते थे, एक महीना पहले की बात है कि लोग बताते थे कि भाई किसका पलड़ा भारी है, तो अमूमन ये सुना जाता था, जर्नलिस्ट खुद बोलते थे टिकट बंटने दीजिए।
जी, जी, जी। हम्म।
अब 90 टिकट बढ़ गए सबको, दोनों पार्टी से।
अब सवाल आ रहा है कि अब क्या लगेगा, अब किसका पड़ा, पहले बोलते थे कैंडिडेट आने के बाद समझ में आएगा कौन जीत रहा हार रहा है।
हाँ।
हम्म,
अब बोलते हैं अब थोड़ा पोल मैनिफेस्टो आने दो, तो ये
हाँ, दो चीज़ें हैं, पोल मैनिफेस्टो एक, दूसरा सत्तर सीटों पे विड्रॉल की डेट अभी बाकी है, जहाँ
बाकी है। यस, हाँ,
राइट, तो कौन कौन
पे बागी हैं, जहाँ
यस, यस,
विड्रॉ करेगा उस पे?
कौन रहेगा कौन नहीं रहेगा।
हाँ, यस,
जो पांच छोटी पार्टियों की मैं बात कर रहा हूँ, कई जगह तो ये कैंडिडेट उतार नहीं पा रही हैं, तो हमको उन सत्तर सीटों को देखना पड़ेगा विड्रॉल की डेट खत्म होने के बाद कि किस जगह कौन-कौन बागी है, कौन क्या है, ये उसके बाद तस्वीर साफ होगी।
साफ हो गई है।
यानी अभी अभी ज़्यादा जल्दबाजी इसलिए भी होगी कि सत्तर सीटों पे तो अभी नाम फाइनल ही नहीं है कि कौन विड्रॉ होंगे कौन नहीं होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
Yes,
आप दोनों की जो चर्चा थी बहुत ही मज़ेदार लगी and it was very insightful. लेकिन आप दोनों की बात सुन के यही जो अंग्रेजी का फ्रेज है कि politics is an art of impossible, और वो ऐसी कौन सी इम्पॉसिबल चीज़ bjp करेगी, ऐसी कौन सी इम्पॉसिबल चीज़ Congress कर सकती है, अभी वो टर्निंग पॉइंट शायद जो सुनील जी और एजाज कह रहे हैं वो भी बाकी है, तो देखना होगा। और मेरे मन में तो और ज़्यादा अब नर्वसनेस हो रही कि वो टर्निंग पॉइंट आखिर क्या हो सकता है। राजस्थान का टर्निंग पॉइंट जो बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि ईडी की रेट्स थी, तो छत्तीसगढ़ का टर्निंग पॉइंट अभी क्या हो सकता है और वो कब आएगा ये भी देखना होगा। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया Sunil ji, thank you so
thank you, thank
शुक्रिया।
much. Aijaz Kaiser, it was wonderful having you on the programme.
you, thank you, thank you, thank you,
और सत्य हिंदी के साथ बने रहिएगा, समय समय पर सुनील जी का ही स्टूडियो का इस्तेमाल मैं करूंगी <laughs> और आपके साथ प्रोग्राम्स लेकर।
नहीं, आपका बहुत स्वागत है हर चुनाव के लिए, आने वाले हर चुनाव के लिए।
Thank you, thank you, thank you so much, thank you.
thank you.